भारत वर्ष के 68 में स्वतंतुता दिवस के मौके पर क्राइम पिट्रोल के सभी दर्शकों को धेर सारी शुब कामना है। क्रु웠 उसता तर्शकों कर Prime क्रुदने मौके पिरी शुब कर दो नुब कामना है। क्रुदने दित만 तसना है। कि युष बरते दितके सतूंट FORा साachts कर्के सभी दो कि परेंगर को आगे ख day x 2 कि परेंगर के सभी दो कि तके सना है। का एडि रोटो आपर आपर अपर आपर आपर हलो मैरी डेविड डेविड पोलो मैं डरा दिया मुझे अरे छे भीष हो गए है तुम अभी तक एमिली को पिक करने नहीं गई अरे वो 6.25 का अलाम लगाया था मेने मैं पहले ही फोन करती है हाँ मुझे टेंशन हो गई थी मुझे लगा अलाम बशतर आएगा और तुम उठोगी नहीं पस पे टेंशन वाली कौन सी बात है अचा ठीक ठीक अब उड़ गई हो तो जाओ जल्दी एमिली की बस आती होगी हाँ हाँ जा रही हूँ हाँ हाँ मेरी तुम ताइम पर पहुँची ना ओके ओके बहुत जल्दी मैं बहुत दूर जाने वाला हूँ मेरी कंपनी मुझे एक असाइनमेंट पर जॉर्डन भेज रही है एक महीना पहले डेपूटेशन हो चुकी है अगले हफते मेरी फ्लाइट है मुझे ये फ्लाइट नहीं लेनी मुझे इस असाइनमेंट पर नहीं जाना है ये डेविड जॉर्डन सारे ब्रांचिस में से सिर्फ हम दोलों को सिलेट किया गया है तो गुड ना? हाँ मिला मुझे एमेल डेविड तो खुश नहीं? छे महीने राजेश पूरे छे महीने फैमिली से दूर अरे छे मेने यू निकल जाते हैं यार और इतना बड़ा प्रिस्टीजिस ओवर्सीज पोजेक्ट है वो सब मैं समझता हूँ लेकिन इस वक्त मैं मैरी को छोड़कर ओवर्सीज तो क्या पूना तक नहीं जा सकता हूँ वो अभी तक पूरी तरह से रिकवर नहीं हुई है समझ रहा हूँ डेविड लेकिन कमपनी तुम्हें बैक आउट नहीं करने देगी तुम हमारे बेस्ट चीफ इंजिनियर हो डेविड ये जॉर्डन वाला प्रोजेक्ट गल्फ रिजन में हमारा सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है ये हमारे लिए गेम चेंजर है तुम्हें ना वेजना में अफोड नहीं कर सकता सिर्फ छे मैनों की बात है पर ये छे मैने बहुत क्रूशल होंगे I understand, sir लेकिन आप अच्छी तरह जानते हैं कि मैरी के ब्रेंट यूमर आपरेशन को भी एक साल भी नहीं हुआ वो मेरे बगार एक दिन भी मैनेज नहीं कर सकती है, sir हमारे बच्चे अभी छोटे है और मैरी को बहुत सारी चीजे ऐसी हैं जो जो याद नहीं रहती है देविड, अगर मेरे बस में होता तो मैं तुम्हें फैमिली के साथ जॉर्डन बेचता पर यू नो, ये पॉसिबल नहीं है और तुम ये भी जानते हो कि तुम्हारे बिना ये प्रोजेक्ट पॉसिबल नहीं है एंडी, वो खिलोना नहीं है, खाना है खिलना बनकरो खाना काऊ चुपचाप पापा, आप टेंशन मत लो मैं मम्मी का और अंडी का पूरा खाल रखूंगे डेविड, तुम ना बहुत ज्यादा और बहुत दूर की सोच रहा I'll manage here, I promise Please, कोई टेंशन मत लो And listen, तुम जानते हो ना यह ओफर हम सब के फ्यूचा के लिए कितना अच्छा होगा अब कुछ सोचने की ज़रवत नहीं बस जा कर अपने बहुत से हां कैत पापा, जाने से पहले ना मेरा स्टड़ी टेबल बनवा देना Please Of course, of course, sweetheart जब मैं जॉर्डन में रहूंगा यहां किसी दिन मेरी एंडी या एमिली को पिक करना भूल गई तो तो क्या होगा अगर कुछ हो गया तो यह तीनों मेरी जिंदगी हैं और मेरे यहां ना मौजूद होने के खयाल से ही डर कुरेदने लगता है कि अगर कुछ गलत हो गया तो वो कुछ क्या है जिससे मैं डर रहा हूँ वो मुझे नहीं बता पर इस अंजान खौफ से इने बचाने के लिए मुझे सब कुछ करना होगा और डेविड ने बिलकुल वैसा ही किया जिस जिस कोने से उसे इस अंजान डर का आभास हुआ उसने उन कोनों को सील कर दिया उसने वो सारे इंतिजाम कर दिये जिससे उसकी पतनी मैरी को घर संभालने में सहूलियत हो मैरी की भूलने की समस्या के लिए वो कोई गुझाइश नहीं छोड़ना चाता था डेविड कोई चांस नहीं लेना चाता था सुभे साड़े आरा बजे एंडी की बस आती है शाम को साड़े छे बजे एमिली की बस आती है तुम्हे छे पच्चिस पर हर हालत में बस्टॉप पर पहुँच जाना है मेरी अब बस भी करो डेविड प्लीज मैं नहीं भूलूंगी मैं जानता हूं डार्लिंग लेकिन एक परसंट चांस अगर तुम भूल गई तो तुम मैं नहीं चाहता हूं कि तुम स्ट्रेस में आजाओ याद करने की कोशिश में स्ट्रेस में तो तुम हो डेविड अभी एक लॉक पंदरा मिनट आगे है मेरी अगर तुम कभी लेट हो भी गई तब भी कुछ छूटेगा नहीं और अगर मैं पंदरा की जगा बीस मिट लेट होई तो पच्छिस, पचास मिनेट सॉरी, सॉरी, बबा, इस जोकिंग तुम मत करो ना ऐसे जोक्स इस सीरियस मैटर अगर तुम बस्टॉप पर टाम से नहीं पहुंची तो स्कूल बस एमिली को ड्रॉप नहीं करेगी ऐसा नहीं होगा, बबा, प्लीज थोड़ा तु भरोसा करो मुझ पर अब हैना, तुम सच में मुझे स्ट्रेस दे रहो अरे नहीं, नहीं, तुम स्ट्रेस मतलो, प्लीज आजिस्ट वांट टो मेक शूर कि कोई गरभर नो हम कोई चांस नहीं लेंगे, हाँ सब ठीक होगा सब ठीक होगा Mr. Gomes, rules are rules अगर bus stop पे कोई पैरेंट नहीं होगा बच्चे को पिक अप करने के लिए, तो स्कूल उसे वहाँ अखेली छोड़ने की जिम्मेदारी नहीं ले सकता ये rule हमने बच्चों की सेवटी के लिए बना है सिस्टर, मेरी Emily तस साल की है वो बस टॉप से घरता का रास्ता अच्छी तरसा जानती है और रास्ता सेफ है आप तो जानती हैं कि Emily की मॉम मेरी इनकी तपियर ठीक नहीं रहती है प्लीज हमारे लिए rules में थोड़ा सा कंसेशन कर दीजिए और वैसे भी Emily की classmate, Rosie वो हमारी बाजुबाले बिल्डिंग में रहती है वो तो ड्रॉप पॉइंट से घर रोज अकेले आती है वो एक special case है Mr. Gomes रोजे की दोनों पेरेंस ओफिस से घर लेट आते हैं हमारा case भी special है sister प्लीज हेल पस ओके Mr. Gomes आप एक application लिख दीजिए सारे रीजस बताते हुए और आप दोनों उस पे sign कर दीजिए Thank you मैंने clear लिख दिया है कि अगर तुम पस्टॉप पर टाइम पर नहीं पोंची तो Emily को ड्रॉप किया जाएगा और वहां से वो घर अपने आप आप जाएगी लो साइन करो ऐसा कभी नहीं होगा तुम थोड़ा टूमच नहीं करें तुम तीनों के लिए टूमच तो क्या उससे ज्यादा करना पड़ेगा ना तु वो भी करो तुम दुनिया हो मेरी साइनेट पर वो दिन आया जो मैं नहीं चाहता था कि आये मेरे जाने का दिन सब थे घर पर टेविड या टॉलिट्री स्पैक करती ना तुमने ओ गॉड़ मैं बूल गया तुमें भी बूलने की याता थे मैं लाती हो यह यह यूग थांक यू मेरी अब आई ममा सब थे घर पर एमिली और एंडी अपने कजिन जिमी के साथ खेल रहे थे डेविड एरपोर्ट छोड़ दे तो अरे नहीं नहीं मार्टिन राजेश है ना मेरा कलीग वो जा रहा है मेरे साथ ओके राजेश भी जॉर्डन जा रहा है तुमने बताया था करें मार्टिन मैंने मेरी से काया कि अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो वो पहले तुमें फोन करें अगर कोई भी एमर्जन्सी हुई मार्टिन होगा मतद के लिए मेरी की बहन ओलीविया और उसका पती जॉन फर्नाडेस अपी जोनी देड़िट था क्यों जॉन अन देविड मैरी एमिली एंडी की टेंशन मत लेना मॉम रहे गी उनके साथ थांक्स, थांक्स अलिविया चलो चलो साब, डिनर टाइम हो गया एना रेविलो मैरी और अलिविया की मा, मेरी सास वो हमारे घर रहने वाली थी मेरी गैर हाजरी में मैरी की मदद कर तुम खयाल रखना अपना तुम भी अच्छा सुनो पोट करके और लांड करने के बाद प्लीज मुझे फून करना करूं का स्वीरार मैंने कारपेंटर से बात कर ली है वो मैक्सिमम एक वीक के अंदर तुम्हारा स्टरी ठेबल रेडी करतेगा नो प्रॉब्लम पापा अब अच्छे से जाएए मैं हूना, मैं सब मैनेज कर लूँगी अब मैं राम से जा सकता हूँ चो मैं स्ट्रॉंग कर रहा और एंडी, आपा को मिश करेगा अग्यात के डर उस अंजाने खौफ ने मेरे जाने के दस दिन बाद मुझ पर अटैक किया एंडी बेता, भूख लगी है, कुछ खाओगे? नहीं, नहीं, भूख नहीं है अच्छा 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 शांच्छा अच्छा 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 मेरी? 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 मेरी, उठो! पॉनि साथ बच चुके हैं! एमिली अभी तक नहीं आई! मामा, ये घड़ी पंतरा मठा के मैं अभी देखकर आती हूँ! तक मेरी के वारो मुँमा इसे साथ जए तक आताा मेरी के एसाथ आता मेरी के अरा के चुके सब्सक्राइ मेरी के आता एमिली विल्डिंग नहीं तो क्या होगा मेडम मेरी, एमिली आई क्या नहीं ममा, मैं तुमको अभी वही पूछने वाली थी नहीं मेरी, एमिली यहां तो नहीं आई एंचला, रोसी कार आई? हाँ, वो कब का आगया? क्यो? एमिली घर नहीं पहुचा? एक मिनिट प्लीज, रोसी को बुला तो चाव आउंटी? बिटा, वो एमिली तुमारे साथ बस से उपरी? हाँ, तो कहा गई वो? मुझे नहीं पता, वो अपने बिल्डिंग के तरफ गई, और मैं अपने घर पर आ गई नहीं पिठा, एमिली घर नहीं पहुची अब तक मुझे नहीं पता मेरी आउंटी बस में हमने सब को बाय बोला, हम नीचे उतरे और चड़ने लगे फिर में मेरे घर पर आ गई और वो अपने पिल्डिंग के तरफ चली गई बाय, रोजी मेरी तो कह रही है कि इसे हड़ बस उसे वापस लेकिन मेरी तो कह रही है कि इसे हड़ बाडाने से कुछ नहीं होगा मैं स्कुल जाकर चेक करता हूँ, क्रेसी तो मेरी को घर लेगा, जाईगी हमारी अमेली वापस मेल जाएगए मैं भी चलता है मेरी, सब मेरी गल्ती है, मैं में आलाँ लगाना पूर गई मेरी तो शांत हो जाओ, सब ठीक हो जाएगा मार्टिं गया है ना, एमिली को जरूर ले आएंगे चलो, अंदर चलो, गोवद बर्स कंड़क्टर है पंकज राने, मेरी बात ही उस्से पंकज ने कहा के एमिली अपने रोज के ड्रॉप पॉइंट पुत्री लेकिन एमिली घर पर ने कमचे सर, आप प्लीज दूसरे बस वालों से पूछे ने, हो सकता है गलती से कोई बस वालों से वापी स्कूल में लेकर आगया वापस लाया होता है, सबसे पहले ख़़र मुझे होती दिखिए, सारे बसे वापस आगई है, लेकिन एक भी बच्चा अभी तक रेटर नहीं है और मेरे पास एमिली घाया, कि एमिली घॉम्स को उसके ड्रॉप पॉइंट पर अकेले उतर नहीं दिया जाए हाँ, हाँ, मैं बिल्डिंग के फ्रेट्स चेक करती हूँ, जब तो माओगे ना तो बाकी के बिल्डिंग्स चेक कर रहा, ठीक है मार्टिन और डेविड का दोस्ट सचिन दोनों स्कूल गए हैं, लेकिन एमिली वहां भी नहीं है मामा अपने फ्रेंड के खर खेलने गई होगी वो पता नहीं, अलिविया, मेरी ने उसकी क्लास मेट रोजी के घर भी चेक किया, वो वहां भी नहीं थी रोजी ने कहा कि वो हमारी सोचाइटी की तरफ गई थी लेकिन बोच्चमन कहता है कि वो हमारी सोचाइटी क अंदर आई ही नहीं पता नहीं, तहां गई होगी मेरी बच्छी मैं बाद में कॉल करती हूं ममा, जान है शैद दर्वाजे पे क्या हुआ? जॉन, एमिली मिसिंग है मिसिंग, मतलब मतलब स्कूल से निखली पर घर नहीं पहुची और किसी को कहीं मिलने रही है बाबा, एमिली को क्या हुआ पता नहीं बेटा, एमिली खो गई पर हमसे जल्दी धून निका लेगी टिक अप करने क्यों नहीं कि पता नहीं जॉन, ममा से बात हुई तो उन्होंने कहा कि वो सोती रह के इसलिए लेट हो गए जब एक बच्चा घर नहीं लोटता तो घर वालों की सारी काइनात सर के बल उरट जाती है डेविड और मेरी गोम्स के सारे रिष्टेदार मिलकर एमिली की खोज में लग गए उन्होंने उन सभी जगाओं पर ढूंडा जा उन्हें लगा कि एमिली जा सकती थी लेकिन दस वर्षी एमिली कहीं नहीं मिली एमिली मिसिंग हो गई थी गाइब मुंबई में बज रहे होंगे सवा नौ पंतरा मिनट बात फोन करूँगा घर रोज की तरह आम शूर एमिली, एंडी और मेरी साड़े नू बजने का वेट कर रहे होंगे वैसे एमिली बहुत खोश है उसका स्टड़ी टेबल आगे ना इसलिए वाँ, फोटोग्राप सेजने वाली है मेरी पच्ची आप तक गढ़ नहीं आई वो तैस साल की है ज़रूर कुछ खलत हुआ है अब ने सोसाइटी की सारे फ्लेट में चेक किया सर, पासवाली बिल्डिंग जहां एमिली की दोस्त रोजी रहती है वहाँ भी चेक किया, एमिली कहीं नहीं मिली सर सर, हम उसके स्कूल भी गए थे, वो वहाँ भी नहीं है किसी पर शक क्या, आपकी फैमिली की किसी से कोई पुरानी दुश्मन नहीं हो या आपका या आपके मिस्टर का किसी के साथ जगडा हुआ हो या ऐसा कोई हो, जो आप पर का गुस्सा आपकी बच्ची पर उतार सकता है किसी पर कोई शक सेर, मेरा भाई डेविद सीधा आदमी है एंजिनियर है, उसका किसी के साथ कोई जगडा बगडानी है वो इस वत का है जॉर्डन में, दस दिन पहले कंपनी के एसाइन्मेंट पर गया है रंजना रंजना पॉन है ये रंजना नेट रंजना हाँ हाँ, वो हमारे गर में काम करती थी वो अभी भी आपके गर में काम करती है सर, वो प्राबलम जब वी थी तो डेविद ने खुट सोसाइटी ओफिस में आखे खबर दी थी वो रेगुलर नहीं है सर ये रंजना है कौन प्राबलम क्या होई सर, तकरीबन एक साल पहले की बात है मेरी का उपरेशन हुआ था ब्रेन ट्यूमर का उस वक्त उसे काम पे रखा था उस वक्त उसने कुछ जूलरी चुड़ाई मेरी की और मेरी के मदर आना की और कौन डेविद मैने उस रंजना को कितनी बार वाण किया है कि इधर उधर ताका जहांका मत कर मैं हंडेट परसेंट शूर हूँ उसीने मेरी जूलरी चुड़ाई है ठीक है मामा कल जब वो आएगी तो आप दोनों से कोई बात मत करना पहले मैं पूछूँगा उससे ये क्या फालते इज़ाम लगा रहे है साब चोरी वोरी करती तो आप दोनों के जैसा फलाट में रहती जोपड़ पटी में नहीं रहती गरीब हूँ साब पर हमारी भी कोई इज़त है जानता हूँ तुम गरीब हो जानता हूँ तुम्हारी इज़त है लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि ये जेवर तुम ही ने चुराए है रंजना और ये चोरी तुमने इसलिए की है क्योंकि तुम गरीब रहना नहीं चाहती लेकिन मैं ये चाहता हूँ रंजना कि तुम्हारी इज़त के साथ कुछ ना है पुलिस के पास जाएंगे तो वो बहुत बुरी तरह से पेश आएंगे तुम्हारे साथ बैज़ती तो होगी ही साथ में पूरी लाइफ खराब हो जाएगी इसलिए मैं आखरी बार पूछ रहा हूँ रंजना ये जुलरी तुम लोटाओगी या पुलिस के पास जाकर निकल वाएं तुमसे तुमने बहुत समर्जदारी से काम लिया है रंजना तुम्हारा जो भी हिसाब बनता है मुझे बता दो मैं सारे पैसे क्लियर कर दूँगा और हाँ कल से काम पे आने की ज़रुत नहीं दूसरी बात इस सोसाइटी में भी कहीं काम ढूणने की ज़रुत नहीं इस रंजना का मोबैल नमर है आपके पास? नहीं, नहीं आप में से किसी के पास? वो डेविट उसे किसी एजिंसी के थ्रूल आये था डेविट मैं क्या बोलू कैसे हूँ? हुआ हुआ है हुआ हुआ है हालो टीविट जॉन बात कर रहा हु है हे जॉन वाट अ सप्राइज तुम्हर अरॉ लिविया घर आयो क्या हम मेरी के साथ ही है अच्छा सुनो न, वो जो एक मेड रखी थी, तुम्हें याद है एक साल भर पहले रंजना, उसका नंबर है के तुम्हारे पास? रंजना का नंबर तुने है मेरे पास, अरे इन फैक्ट उसे तो मैंने किसी एजनसी के थू हायर किया था, लेकिन उसका नंबर क्यूं चाहिए, मैरी का है, जौन घर पे सब ठीक है ना? डेविड, हमें रंजना का नंबर चाहिए, अरे लेकिन क्यूं चाहिए नंबर, वही तो मैं पूछ रहा हूँ, घर पे सब ठीक है ना, जौन, तुम मैरी को फोन दो, वो, चली बहा, क्या एक्चुली, तुम मेरी से बात कराओ ना, प्लीज, जौन, तुम कुछ बोल क्यू तुम मेरी मेरी से बात कराओ प्लीज, डेविड, थोड़ा शांती से सुन यार, देख, यहाना कुछ प्राब्लम हो गया है, क्या प्राब्लम हो गई है, मेरी से मेरी कोई बात क्यों नहीं करवा रहा है, कुछ, यह कुछ हो गया है यार, यहां, मेरी, मेरी ठीक है, हाँ, मे डिविट.. डिविट.. डिविट क्या हो आ? डिविट.. डिविट क्या हो आ पर.. एमिली.. क्या हुआ अमली को? क्या हुआ? पतना है कि इस कॉलोनी का एक भी फ्लैट छूटना नहींचे है आस पास की हर एक दुकान में इंक्वारी करें हर शिफ्ट के हर वाचमें से पुछे पेपर वाले, सबजी वाले, दूद वाले, नॉककर टाइवर सबको बला और वाचसेपर एक गुरूप तबर तों बना हुआ अपने सारे आदमियों को उस पर एड़ को जो भी इंफोर्मेशन मिलती है उस पर अपलोड को अभी बनाता हूँ दस साल की बच्ची रात के दस बजने आ रहे है ठीक नहीं बिलकुल ठीक नहीं पड़नाई मुझे किसी भी सूरत में बच्ची सही सलामत चाहिए सर सर मैं भी चलू आपके साथ मैं सोसाइटी में सब को जानता हूँ सर ठीक है चलो साब मैंने इंगम्स मेडम से कहा था कि मैंने अमीली को अंदा हाते नहीं देखा यससर मैरी आई कि एमेली की बारे में पूछनी की लित तो रोजी उसको बोला कि वो और अमníली साथ ही बस से उत्रे थे यस अंकल मैं और अम्ने छ साथ ही से उत्तनी बस से उतरे थे हमने एक दूसरे को भा किया M.E. अपने बिल्लिंग के तरफ चली गई और मैं अपने घर पर आ गई साब, सोसाइटी वालों ने मेरी डूटी यहीं लगाई हुई है मैं यहीं से पहरा देता हूँ जगें कब-कब छोड़ते हो टॉलेट टॉलेट के अलावा जब कभी पार्किंग की दिक्कत हो या फिर कोई आवाज दे के मुझे बुला लेकिन अपना काम खत्म करके मैं यहीं आ जाता हूँ यह लड़की तो रोज दिखती है बगल वाली सुसाइटी में रहती है यह आज का कामप्लेक्स में आज देखी थी हाँ साब शाम कुछ स्कूल से लौट रही थी तब देखा था इसके साथ एक और लड़की थी तुमने से सुसाइटी की गेट के अंदर जाते देखा अब इतने ध्यान से तू नहीं देखा रोज जाती है तू नहीं गई होगी ओके नबर दो मुझे हाँ 444-67-57-87 रंज ना यह ओके थैंक्स कल सुबब की पहली फ्लैट है आट बजे की दुबई की वह से कनेक्टिंग फ्लैट है मुझे यह नहीं आना चाहिए था उन्हें आकेला नहीं चोडना चाहिए था कि झालना चाहिए था शर्शाइटी में जितने लोग है इस तबी से बात किये एं एमिलिके इस्कूल फ्रेंड्स भात किये जो उसनमें बस में थे तभी कह रहे हैं कि तो रोजी और एमीले एक साथ बस से उतरी और चलकर सोसाइटी के तरफ गए इस ती बाले ने भी देखा था साथ यहां पर सिर्फ विसी एक सोसाइटी में सीस्टीडीवी कैमरा है मुझे इसकी फूटेज ची है सर सर एजन्सी से हमें उस रंजना का नंबर मिले एक दस साल की बच्ची गुमशुदा हुई थी और उसी रात को पुलिस ने उस एरिया से बाहर जाने वाले सभी रास्तों पर सर्विलेंस लगा दी जोन के हर पुलिस टेशन को हाई अलर्ट पर डाल दिया गया पुलिस का सर्च उपरेशन राद भर चला और एमिली का परिवार एक सेकंड के लिए भी नहीं सोया निराशा और डर सांसों को कसने लगा एमिली की खबर के लिए सब के सब तड़ब रहे थी एक बच्ची ऐसे कैसे गायब हो सकती थी क्या उसका अपरण हुआ था स्कूल से घर लोटते वक्त एमिली कहां कैसे और क्यों गायब हुई इस खौफनाक वाकियात का पुलिस के पास एक भी सुराग नहीं था पापा ये न्यू स्टड़ी टेबल तो बहुत ही अच्छा है आई लव इट थैंक यू पापा रिली स्वीठाद? हाँ पापा अभी अभी आया है वेरी गुड और तुमारी स्टड़ीस कैसी चल रही है स्टड़ीस अची चल रही है पापा बस ममा मैं एंडी आपको बहुत मिस करते हैं मैं भी तुम लोगों को बहुत मिस करता हूँ सुबह से शाम तक वेट करता हूँ कि कब तुम लोगों से बात होगी मुझे दोना मुझे दोना मुझे दोना कर दो कि अज़िए नज़रा रहा है कि एमिली और रोजी इस लेल से अपने अपनी सोसाइटी के तरफ गए हा लेकिन एमिली सोसाइटी के अंदर नहीं कर दो लगी वाश्मान कहते कर दो कर बाय बाय रोजी अज Fool अजीब है थोड़ा सर मैं बच्ची रोज की तरफ उस लेन से अपनी सोसाइटी की तरफ जाती लेकिन सोसाइटी के अंदर नहीं जाते है यह जाती भी है, तो वाच्छमन कहता है कि वो इंडरन निगूँ है, वाच्छमन को काफी तोड़ा सा, बोला नहीं आई थी, उसका बेग्ड़ॉंड भी चेक है, एक्दम क्लीन है, और वो नोकरा नहीं, रंजना, सर्मुझे नहीं लगता है, वो इंडरने है, नहीं साब, ज मुझे मालम नहीं साब, तेरी चोरी पकड़ी जाने के बाद, अगर तुझे हमारे पास लाया जाता, तो तुझे हमारी दवाई का सैंपल में तो, और याद रख, हमारी दवाई बहुत कड़वी है, जिसके बोलो उसके शपत खाने को तयारू साब, मैं तो एक साल से याश स्रम ने उस गहर में बूश्टाश की, रजजनर रात तक उसी घह में ती, वो इंवल्व नहीं है, गहर में एक नायय स्टेड़ी दे बोलाया है, वो और कारपर्टनर का डेलियरी वा है, उसकी कह रिपॉड़, जिए रिपॉड़, अजिए, जिए, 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 दोनों क्लीन है सर, कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है, क्राइम के दिन दोनों काम पर थे, कुछ तो है जिससे इस वर्त हम अंजान है, लेकिन बहुत जल जान जाए, आइ थिंग, उसे कोई जान फैचान वाला मिल गया हो, जो उसे वहां से ले गया हो, किडनेप, यह सर, नानी, एमेली कहा है, बेटा, वो बाहर कही है, आजाएगी, प्लीस अपने आपको टॉचर मत करो मेरी, कुछ खा लो, कुछ ने खाना मुझे, जब तक मेरी एमेली ने बिलती, कुछ ने खाना मुझे, देखो डेविड आ रहा है, तुम्हें उसके लिए मजबूत रहना है क्या मुझे दिखाओगी मैं से, क्या बोलो कि इसको, कि तो कुछ की आदास ते मुझे याद दिलाने के लिए कि एमेली कुछ टाइब से लेना, मैं बस सुथी रहने, मैं कैसी बोल गई, कोई बात नहीं, जो हुआ सो हुआ मेरी, बिलीव मी हम सब प्रे कर रहे हैं, एमेली मिल जाए की, कैसे मिले की मेरी बच्ची, कहां मिले की, कौल लेके हो से, कैसी दुष्मनी है, मेरी जोटी से बच्ची से, कैसी दुष्मनी है, या, या, थैंक्स, डेविट की फ्राइट साड़े तीन बजे लेंड हो रही है, ठीक है, मैं जाता हूं उँसे लिए नहे, आप यहां पर मेरी और अलिवे आके साथ रुखी है, मेरी के हालत बहुत खराब है पताने इंडेविट किस हालत में होगा, जाते वो कितना टेंशन में था वो लेकिन मेरी एक बात समझ में नहीं रही है, कोई अमेली को किड्नाप क्यों करेगा और अगर करता भी तो कोई रैंसम कॉल्स तो आने चाहिए ना तरही अस्त्री वाले के दुखाने, इसने उन दोनों बच्चीयों को इस तरफ जाते हुए देखा दो रोजी ने एमिली को यही से गुड़बाइ किया, उसके बिल्डिंगे पास यह रहे हो उसके बिल्डिंग और यहां से एमिली अपने बिल्डिंग की तरफ बही है कम अबली बिल्डिंग तक आई तो जरूर, लेकिन बिल्डिंग में दाखिल नहीं है राइट से, वाश्मिन ने तू नहीं देखा वहां कुछ दुकाने हैं जाने के बजा है, यहां इस रास्ते पर आई हो एलाई गई हो क्या यहां से कई और चली गई हो यह ले जाए गई हो सर शायद यहां इस रास्ते पर कोई गाड़ी खड़ी हो जिसमे उसको ले जाए क्या हूँ? इस हीर है कि जितने भी ट्राफिक जंक्शन्स हैं, वहां के कल रात के सब किसी सीडी भी फुटिजेस मुलता हो अगर वो किसी गाड़ी में है, तो हम उसे स्पाट कर पाएंगे सर जल से जल सारा फुटेज अवेलेबल हो जाए सर, कॉंस्टेबर रेखा पटवर्दन, एमिली के स्कूल गई थी, उसका बेकड़ाउंड चैकर ने ऐसा कुछ भी नहीं मिला है, जो इस बात को सैजस्ट करें कि वो बच्ची अपने आप से कहीं चली गए एक दस साल की बच्ची, अगर इमोचले ने डिस्टर्ब भी हो, तो भी अपने आप कहीं चले जाए, चांस ही नहीं है और वो भी ओलने, इंपॉसिल ऐसा भी तो हो सकता है किसी रिष्टेदार के यहां चली गई सर, गोम्स परिवार के रिष्टेदार है कुछ, मैरी की बहन उलिविया, उसका अस्बंट जॉन, मैरी की मा एना, डेविड का बड़ा भाई मार्टिन और उसकी बतनी ग्रेसी, यह सबी लोग उसका गोम्स परिवार के साथ उनके घर में है तो पिर एमिली किसके घर गई होगी? सर, दरसल घर लोटते वक्त एमिली काफी अच्छे मूड में थी उसकी स्कूल फ्रेंड रोजी से मेरी बात हुई अस्वारे में क्या एमिली किसी बात को लेकर परेशान थी? या चपचाप से थी? नहीं अंकल, एमिली तो बहुत हापी थी रोज के तरह थी, कुछ अलग सी नहीं थी एक काम करो, एक और टीम त्यार करो यहाँ पर इस रास्ते पर जितने भी दुकाने हैं कौनली से है सबसे पुछो कि किसी ने एमिली को देखा है? क्या वो किसी के साथ थी? अगर वो किसी के साथ थी, तो वो कौन था? पटनाइक, मेरे बाद शेक से गरवागा यह सार, हाँ सामने वाला रास्ता यहाँ पर बिल्लिंग्स और मंगलोज है, सब कुछ कवर करना इसे अलो सर, डॉन, कुछ खबर मेली? मिलेगे, यह डेविड गोम्स कब लैंड हो रहे है? साथे तीन बजे, मैं जारा हूने लेगे आते हैं उने मेरे ओफिस लिया आना, बाद में घर रा सकते शौर कुछ कर दोर कल राज से सब लोग है मिली को ढूंड रहे हैं घर जाने से पहले डी सीपी से मिलना होगा वो रा देख रहे तुमारी अपने ओवर्सेस डेपूटेशन से काफी दुखी थे तो तुमारे ओफिस से परता चला मैं अपनी फैमिली को अकेले छोड़ कर जाना नहीं चाहता था सर मेरी मेरी वाइफ मेरी ब्रेंट यूमर के ओपरेशन से फुली रिकवर नहीं हो पाई तुमारे बेटी तुमारे सोसाइड़ी की गेट की तरफ आ रहे थी बीच में उसे कोई मिला वो उसके साथ चली गए अगर वो कोई अजनवी था अंजान था तो एमिली चिलना थी तो आप ये कह रहे हैं सर कि मैंने खुद अपनी बेटी एमिली की केड़ना पिंकरवाई है ताकि मेरी कंपनी मुझे जॉर्डन से वापस मुंबई बेश दे मैं तुमसे बस एक सवाल पूछ रहा हो डेविड गोंस आपने ऐसा पूछा क्योंकि आप ऐसा सोच सकते हैं लेकिन यहां मेरी सोच, मेरा दिमाग, सब सब सुन पढ़ गया है सर मेरी बेठी, Emily, sir, मेरी जान है वो का एभू है सर वही हुआ जिसका डर था तो तो तुमें डर था कि मेरी दर को कोई किड्नाप करेगा लेकिन जाब क्यों था पता नहीं, सर एक अन्जान सा अक्यात सा डर था, सर कि कुछ बुरा होने वाला है तेखिये, हो गया कोई मेरी बेटी की किटनापिंग क्यों करेगा, सर क्या मेलेगा किसी को ऐसा करके Mary? David? मेवा तो मेरी कलती है तो मेरी कलती है, David maurincang TШУDEE आप आपको मेरी, मुद्द की no, no, no Mary, Nothing आपनापको ब्लेंगो रहो ब्लेरस सांह लोगए Emily, प्लेगी प्लेगा.. 0da हम मिल कघुड़नें डून खाना प्लेगा प्लेगा तुम प्रेह करो प्रेह करोख प्लेगा 73 एमिली को गायब हुए दो दिन हो गए थे पुलिस द्वारा लार्ड स्केल मैन हंट के बावजूद एमिली के बारे में कोई ख़बर नहीं मिल रही थी वक्त की सुई बढ़ती जा रही थी तनाव बढ़ता जा रहा था अलग अलग पुलिस टीम्स अलग अलग अंगल्स पर काम कर रही थी लेकिन कोई लीड दूर दूर तक नजर नहीं आ रही थी मुझे सीरेसली लगता है यह कोई इंसेट जॉब है यह बच्ची तो सिर्फ दस साल के हैं लेकिन सिर्फ फैमिली का कहना है कि बच्ची बहुत इसमार है पापा बिना आई पीस से देखे मैं नहीं ममा को और नानी को दर्वाजा खोले दूंगी अगर ममा स्कूल बस्टॉप पर लेट हो गई तो मैं सीधा सीधा बिना डरे अकेले आ जाओंगी और अगर कोई स्टेंजर मुझसे बात करने की कोशिश करेगा तो मैं जोर से चिलाओंगी बचाओ, हेल्प अब मैं हाराम से जा सकता हूं क्यों मैं स्ट्रांग कर सर, एमिली के बैरेट्स का कहना है कि एमिली टीवी पर क्राइम शोज बहुत देखी अब तो सवाले नहीं उठता कि कोई अज्यात आदमी या औरत एमिली का अपारंड कर सके अगर कोई जोर जबरदस्ती करता तो वो चिलादी जरूर राइट सर, मेरी, अब मुझे और जौन को घर जाना होगा पर कल सुब हम जल्दी आ जाएंगे, ओके? एतना सब कुछ करने के लिए थैंक यू जौन इंबर्स मत करो डेविड, कल सुबह जल्दी आ जाओंगा, हम सब लोग मिलके हमारी अमिली को जून निका लेके, ठीक है? जब बाहरी दुनिया में पुलिस को इस केस का एक भी सुराग नहीं मिला, तब उनका शक घर के अंदर की दुनिया में बढ़ता गया, पुलिस को अभी तक किसी एक शक्स पर शक नहीं हो रहा था, और नहीं कोई ठोस कारण सामने आ रहा था, बसा रही थी तो एक अजीब सी गट फीलिंग, एक अंदरूनी फीलिंग के ये इंसाइड जॉब है, और पहला बड़ा ब्रेक्थ्रू भी इसी दिशा में था, हाँ सर, बच्चे का नम आशीश है, आशीश पिंटो, ये एमिली के बिल्डिंग के सामने वाले रास्ते के एक बिल्डिंग में रहता है, क्या किया रहा है, अमिली को दिखा था उसमें, हो चाइब, उसे यहां लेगो, हो चाइब, क्या ये थी? हाँ, ये ही थी, तब तो तुमने इसे, इस इनिफोर्म में देखा होगा, है ने बेटा? ये सर, ये इस पर शकुल का इनिफाम है, हमारी बिल्डिंग जे कलड़का भी वही पड़ता है, अबने और के देखा, बता सकते हूँ, सर, मैं पनी साइकल चला रहता, अच्छा, वो अदमी जिसके साथ एमिली बात कर रहे थी, क्या तो उसे जानते हो? उसे नहीं जानता, अशिष पिता, आप बता रहे थे कि उस आदमी से ये बहुत आराम से बात कर रहे थी, हैंगा? स्माइल भी कर रहे थी, पिर वो दोनों कार में बढ़े और चले गए, और चले गए, अब तार का तल्लोर क्या था था पिता? शायद ब्लाक अशिष बेटा, वो चो कार थी, छोटी कार थी या फिर बडी कार थी? मतलब, डिकी वाली बडी गारी थी या एटाश डिकी वाली छोटी कारी थी? छोटी वाली सर ब्लाक कलर की हैजबेक कार? हाँ, ब्लाक हैजबेक क्या आपके सरकल में किसी के बास ब्लाक हैजबेक कार है? किसी ने एमिली को ब्लाक हैजबेक कार में जाते वे दिखाए? शायद वाद में एमिली को पहिचंदा था नार्मल सी बात हो रही थी सर अभी इमिडेटली तो मुझे याद नहीं आ रहा है कि किसके पास ब्लाक हैजबेक कार है जरा दिमाग पर जोर लगाए मिस्टर गोम्स इस वेरी वेरी इंपोर्टन ये सर क्या गह रहा है किसी ने एमिली को एक आदमी के साथ बात करते हुए देखा था सामने वाली सड़क पे फिर वो उसे एक ब्लाक हैजबेक कार में लेकर कहीं चला गया कौन था मैं पता मेरी सिर्फ इत्मा मालो मैं कि एक ब्लाक कलर की कार थी ब्लाक हैजबेक कार ब्लाक हैजबेक कार किस कि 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 हो सकती है ब्लाक हैजबेक कार लीड छोटी से है पर मजबूत है सरे काम करते हैं सीसी टीवी फुटे से सारी ब्लाक हैजबेक कार्स अलग करना शुरू करते हैं हैजबेक से नहीं सारे सेडन को पी आईसुलेट करते हैं क्या पता अशिष ने गलत इडिन्टिफाय क्या हूँ? सर्व राइट सर्व सुराग की रस्सी पतली सी थी लेकिन थी मजबूत एक बात सपच थी कि एमिली किसी जान पहचान वाले आदमी के साथ बात कर रही थी नॉर्मल रेगुलर बातें हो रही थी और फिर वो इस आदमी के साथ अपनी मर्जी से गई एमिली गई तो गई कहां? लोटी क्यों नहीं? और कौन था वो आदमी? एमिली के पता डेविड को एक अग्यात अंजान सा डर था कि कुछ गलत हो सकता है शायद कोई चूख हो सकती है इस केस में गुनेगार कोई अजनबी नहीं था ये खतरा अंजान नहीं था ये काम किसी जान पैचान वाले नहीं किया था कोई करीबी इनसा क्योंकि ये बात तो बिलकुल साफ थी कि एमिली किसी अजनबी से बात तक नहीं करती वो काफी स्मार्ट और सुलजी हुई बच्ची थी लेकिन कोई जान पैचान वाला उसके लिए घात लगा कर बैठा था और एन मौके पर उस पर जपट कर उसे अगवा कर लिया गया था एमिली गोम्स के मिसिंग केस की असलियत क्या थी ये हम जानेंगे कल रात 11 बजे इस केस के दूसरे और आखरी भाग में आप से फिर मुलाकात होगी Crime Patrol सतर्क में तब तक अपना खयाल रखें सुरक्षित रहें, स्वस्त रहें और याद रखें जिंदगी वैसी नहीं है जैसी आप इसके लिए कामना करते हैं ये तो वैसी बन जाती है जैसा आप इसे बनाते हैं सही वक्त, सही कदम, सतर्क रहें जै